Hello friends, welcome back to my channel Visa Convention. आज हम इस वीडियो में डिटेल में डिस्कस करेंगे Canada के अल्बर्टा प्रोविंस के टॉप कॉलेजेस के बारे में। तो जो भी स्टूडेंट अल्बर्टा प्रोविंस में जाना चाहते हैं, मेरी इस वीडियो से कंप्लीट बेनिफिट ले सकते हैं। तो फ्रेंड्स, वीडियो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले नंबर 1 पे डिस्कस करेंगे रेड डियर कॉलेज के बारे में। Red Deer college public funded college है और DLI approved है। यह 1964 में इस्टेब्लिश हुआ था। इस कॉलेज में आपको अंडर ग्रेजुएट कोर्सेज ही मिलेंगे, पोस्ट ग्रेजुएट कोर्सेज अवेलेबल नहीं हैं। अब बात करते हैं इसके कैंपस की। तो जो इसका कैंपस है वो रेड डियर सिटी में ही है। नंबर 2 पे हम बात करेंगे बो वैली कॉलेज के बारे में। Bow Valley college public funded college है और DLI approved है। यह 1965 में इस्टेब्लिश हुआ था। यह कॉलेज कैलगरी सिटी में है। तो जो भी स्टूडेंट कैलगरी जाना चाहते हैं उनके लिए यह एक अच्छा ऑप्शन है। इस कॉलेज में आपको अंडर ग्रेजुएट और पोस्ट ग्रेजुएट दोनों ही तरह के कोर्सेज मिलेंगे। नंबर 3 पे हम डिस्कस करेंगे नॉर्थ वेस्ट कॉलेज के बारे में। नॉर्थ वेस्ट कॉलेज 1965 में इस्टेब्लिश हुआ था। यह भी एक पब्लिक फंडेड कॉलेज है और DLI approved है। यहाँ पे भी आपको अंडर ग्रेजुएट और पोस्ट ग्रेजुएट दोनों ही तरह के कोर्सेज मिलेंगे। यह कॉलेज एडमिंटन सिटी में है। तो जो भी स्टूडेंट एडमिंटन जाना चाहते हैं उनके लिए यह एक अच्छा ऑप्शन है। नेक्स्ट हम बात करेंगे ओल्ड्स कॉलेज के बारे में। ओल्ड्स कॉलेज Canada के अल्बर्टा प्रोविंस की ओल्ड्स टाउन में ही है। यह 1913 में इस्टेब्लिश हुआ था। यह भी एक पब्लिक फंडेड कॉलेज है और DLI approved college है। यहाँ पे आपको एग्रीकल्चर और वेटनरी से रिलेटेड प्रोग्राम्स मिलेंगे। तो जो भी स्टूडेंट एग्रीकल्चर और वेटनरी से रिलेटेड प्रोग्राम्स लेने चाहते हैं उनके लिए यह अच्छा ऑप्शन है। नेक्स्ट हम बात करते हैं मेडिसिन हैट कॉलेज के बारे में। Medicine Hat college Medicine Hat city में ही है। यह 1965 में इस्टेब्लिश हुआ था। यह भी एक पब्लिक फंडेड कॉलेज है और DLI approved है। इस कॉलेज में आपको सभी तरह के प्रोग्राम्स मिलेंगे, arts, mathematics, non medical, medical, साथ ही बिजनेस से रिलेटेड प्रोग्राम्स भी अवेलेबल हैं। यहाँ पे आपको अंडर ग्रेजुएट और पोस्ट ग्रेजुएट दोनों ही तरह के कोर्सेज मिलेंगे। नेक्स्ट हम डिस्कस करते हैं लेथब्रिज कॉलेज के बारे में, जो कि अल्बर्टा प्रोविंस की लेथब्रिज सिटी में ही है। यह कॉलेज Canada के चीपेस्ट कॉलेजेस में से एक है। यह 1957 में इस्टेब्लिश हुआ था। यह भी एक पब्लिक फंडेड कॉलेज है और DLI approved है।
नेक्स्ट हम बात करते हैं लेकलैंड कॉलेज की, जो कि 1911 में इस्टेब्लिश हुआ था। यह भी एक पब्लिक फंडेड कॉलेज है और TLI approved है। इस कॉलेज में आपको एग्रीकल्चर और वोकेशनल प्रोग्राम्स मिलेंगे। तो जो भी स्टूडेंट्स वोकेशनल प्रोग्राम्स में जाना चाहते हैं उनके लिए यह एक अच्छा ऑप्शन है। वोकेशनल प्रोग्राम्स क्या होते हैं उसके लिए मैं एक डिफरेंट वीडियो बनाऊंगी, उसमें आप जान सकते हो कि वोकेशनल प्रोग्राम्स क्या होते हैं और कौन कौन से होते हैं और कौन कौन से कॉलेजेस में अवेलेबल हैं। लास्ट में हम बात करते हैं नॉर्दर्न लेक कॉलेज के बारे में, जो कि DLI approved है और पब्लिक फंडेड कॉलेज है। यह 1999 में इस्टेब्लिश हुआ था। इस कॉलेज में भी आपको सभी तरह के प्रोग्राम्स मिलेंगे। तो फ्रेंड्स, ये है अल्बर्टा प्रोविंस के टॉप कॉलेजेस। अगर आप इनमें से किसी भी कॉलेज में एडमिशन प्रोसेस करवाना चाहते हैं या एडमिशन प्रोसेस से रिलेटेड कोई भी आपकी क्वेरी है तो आप मुझे स्क्रीन पर दिए गए कंटेक्ट नंबर से कंटेक्ट कर सकते हैं। इसके अलावा आप मुझे स्क्रीन पर दिए गए सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म से भी कंटेक्ट कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, वीडियोस को लाइक करें, शेयर करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आपको इसी प्रकार की इन्फॉर्मेटिव वीडियोस की नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम मिलती रहे। Thank you friends.